हे गाइस, तो आप सबका नए वीडियो में स्वागत है। मेरा नाम है अभिषेक और आप देख रहे हैं Play the Moment. तो आज की जर्नी होने वाली है new Jalpaiguri to Udaipur train में, जो कि आप देख सकते हैं पीछे डीजल लोकोमोटिव लगा हुआ है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक की कनेक्शन है, फिर भी यहाँ पे लोकोमोटिव लगाया जा रहा है क्योंकि आगे से कुछ दूर इलेक्ट्रिक का सिस्टम नहीं है। क्योंकि ये कलकत्ता भी जाती है तो कलकत्ता मालदा वाले रास्ते में आपको इलेक्ट्रिक मोटिव मिल जाएगी, इस बिहार वाले रास्ते में बीच में एक जगह पे नहीं है। और तो ये ट्रेन की बात करूँ तो ये ट्रेन सवा आठ बजे सवा आठ बजे एन जे पी यानी कि न्यू जलपाईगुड़ी से खुलती है और करीबन तीसरे दिन सुबह तीन बजे ये उदयपुर पहुंचाती है। तो मैं आज पूरी जर्नी नहीं करने वाला हूँ क्योंकि लॉकडाउन का समय है, तो पूरी जर्नी करना ठीक नहीं है। तो मैं बीच में ही ये जर्नी छोड़ दूंगा। मैं यहाँ से गोरखपुर के लिए जर्नी कर रहा हूँ। तो वीडियो पे बने रहे, पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। Thank you so much. तो ये ट्रेन टोटल यहाँ से एन जे पी से उदयपुर तक तीस हॉल्ट है और ये टोटल बाईस सौ पैंतीस किलोमीटर का एरिया कवर करती है। तो ये जो सामने आप ट्रेन देख रहे हैं ये अगरतला सियालदा एक्सप्रेस है, जो कि ठीक इसके बगल में ही लगी हुई है। ये है मेरी ट्रेन जिससे मैं जर्नी करने वाला हूँ और ये सियालदा अगरतला एक्सप्रेस है, अगरतला या सियालदा एक्सप्रेस है, मतलब ये अगरतला से चलकर सियालदा जाती है। इसका train number zero three one seven three है। और उदयपुर ट्रेन की बात करूँ तो तो मेरे ट्रेन का नंबर है zero nine six zero two train number है, जो कि न्यू जलपाईगुड़ी से उदयपुर जाती है। तो एन जे पी रेलवे स्टेशन की बात करूँ तो यहाँ पे टोटल आठ प्लेटफॉर्म है, दो नैरो गेज और छः बड़े ट्रेनों के लिए। नैरो गेज मतलब यहाँ से आपको दार्जिलिंग के लिए भी ट्रेन मिल जाती है, टॉय ट्रेन जिसको बोलते हैं दार्जिलिंग टॉय ट्रेन। और यहाँ से आप यहाँ से जब आएंगे, अगर आपको सिक्किम दार्जिलिंग की यात्रा करनी हो तो आपको यहाँ ही उतरना पड़ेगा N J P New Jalpaiguri railway station पे। यहीं से आपको शेयरिंग या फिर आप डायरेक्ट टैक्सी बुक करके भी जा सकते हैं। शेयरिंग की बात करूँ तो आपको एक सौ या डेढ़ सौ में आपको दार्जिलिंग तक के मिल जाएगा और तीन सौ तक आपको सिक्किम की सिक्किम यानी कि गैंगटॉक आप जा सकते हैं।
और इसी रास्ते आपको गुवाहाटी, डिब्रूगढ़, आसाम साइड जाने का रास्ता है, क्योंकि और दूसरा कोई प्लेटफॉर्म नहीं है। अगर आपको आसाम जाना है, आसाम अगर आप ट्रैवल कर रहे हैं तो आपका आने वाले रास्ते में न्यू जलपाईगुड़ी यानी कि एनजेपी स्टेशन आएगा ही आएगा। तो ये पीछे मेरा कोच है। आज मैं जनरल में सफ़र करने वाला हूँ। तो काफ़ी दिनों से सोच रहा था कि जनरल की वीडियो बनाया जाए, क्योंकि general coach के वीडियो काफ़ी चल रहे हैं यूट्यूब में। तो मैं भी एसी को छोड़ के, स्लीप को छोड़ के जनरल में आया हूँ, क्योंकि जनरल इस वक्त खाली ही जा रही है, तो एक नया एक्सपीरियंस भी मिलेगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दे। Thank you so much. तो आप घड़ी में टाइम देख सकते हैं दोस्तों, करीबन सवा आठ हो चुका है और हमारी ट्रेन अब निकल चुकी है। इस ट्रेन की किराए की बात करूँ तो इसमें न्यू जलपाईगुड़ी से उदयपुर तक का किराया अगर आप सेकंड सीटिंग यानी जनरल में कर रहे हैं तो पाँच सौ दस रुपये है, और स्लीपर में जाएंगे तो नौ सौ पचहत्तर हज़ार रुपये के आसपास, थर्ड एसी में चौबीस सौ पच्चीस सौ के आसपास और सेकंड एसी में पैंतीस सौ के आसपास लगेगा। अभी मैं न्यू जलपाईगुड़ी से गोरखपुर तक की यात्रा कर रहा हूँ तो मुझे लगे हैं दो सौ अस्सी रुपये। मैंने ऑनलाइन टिकट बुक की है I R C T C से, तो आप भी ऑनलाइन बुक कर सकते हैं, क्योंकि अभी तो काउंटर रिजर्वेशन काउंटर बहुत दिनों से बंद है। हालांकि कुछ जगहों पे खुले होंगे तो आप कर सकते हैं। तो ये थी किराए की जानकारी।
तो तो अब हमारी गाड़ी आ चुकी है किशनगंज। तो ये बिहार का पहला स्टेशन है जो कि न्यू जलपाईगुड़ी से खुलने के बाद डायरेक्ट किशनगंज रुकी है। तो आप मेरे पीछे बोर्ड देख सकते हैं, ये किशनगंज। तो बिहार राज्य का ये पहला स्टेशन बंगाल से आते वक्त, मतलब ऐसे छोटे मोटे स्टेशन आते हैं, अलुआबड़ी जो है वहीं से बिहार स्टार्ट होता है, लेकिन ये बिहार का पहला स्टेशन पड़ता है जो कि ट्रेनें एक्सप्रेस जो मेल वगैरह यहीं हॉल्ट करती हैं। वीडियो पे बने रहें, जर्नी में काफ़ी मज़ा आएगा। तो आप देख रहे हैं Play the Moment, channel का नाम याद रखें। इसका स्टेशन कोड के एन ई है और ये हमारा गाड़ी का पहला हॉल्ट है। तो हमारी ट्रेन अब यहाँ से निकल चुकी है। कोरोना की वजह से पूरा स्टेशन खाली खाली है। ऐसे ही बिहार में पंद्रह दिन का लॉकडाउन बढ़ा दिया गया है। और आपने ट्रेन भी देखी होगी, पूरी खाली खाली ट्रेन जा रही है। वीडियो पे बने रहे दोस्तों। हाँ। तो हमारी ट्रेन आ चुकी है दालखोला। यहाँ पे इसका ऑफिशियल हॉल्ट नहीं है, लेकिन सिग्नल नहीं होने की वजह से ट्रेन यहाँ पे रुक रही है।
तो दोस्तों ये जो रास्ता है यही मालदा की तरफ जाता है और हमारी ट्रेन अभी राइट वाले में जा रही है, इसका मतलब हम कटिहार जाएंगे। ये रास्ता बिहार की तरफ है। तो यहाँ ये पूरा जो हमारी ट्रेन जो जा रही है वो पूरा सिंगल लाइन है और आप देख सकते हैं यहाँ पे बिजली के खंभों का कनेक्शन नहीं किया गया है, इसीलिए हमारी ट्रेन अभी डीजल लोकोमोटिव पे चल रही है। मैं आपको दूसरी तरफ दिखा देता हूँ, दूसरी तरफ भी हमारा सिंगल लाइन है।
मछली आ रहा है।
गाइस तो अभी हम कटिहार पहुंच चुके हैं। तो इसका स्टेशन कोड के I R है और इसके बाद ये आगे ट्रेन समस्तीपुर, खगड़िया, मुजफ्फरपुर होते हुए गोरखपुर जाएगी। और अभी हम बिहार में हैं तो इसीलिए यहाँ पे थोड़ी सी भीड़ है क्योंकि काफ़ी लोग यहाँ से अपने घरों की तरफ जा रहे हैं। जैसे कुछ लोग समस्तीपुर, खगड़िया जंक्शन की तरफ रहते हैं। तो वीडियो पे बने रहे क्योंकि और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आती रहेंगी। तो एक लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कुर्सेला जब आप पार करेंगे तो ये ब्रिज बन रहा है नया रेलवे का, जो डबल रेलवे लाइन के लिए। तो अभी ब्रिज का काम बस कंप्लीट होने ही वाला है, थोड़ा सा बाकी है। तो मैंने ये वीडियो बनाते वक्त मैं सोचा थोड़ी इसकी जब इसकी भी जानकारी दे दूँ, इसलिए मैं ये जानकारी दे रहा हूँ। तो आप वीडियो देख के समझ गए होंगे ब्रिज कहाँ तक बना है। बाकी उस छोर का पूरा ब्रिज बन गया है, इसी पार का बाकी है। उसके बाद ये ट्रेन डबल लाइन इस तरफ भी चालू हो जाएगा।
तो दोस्तों अभी हम आ पहुँचे हैं खगड़िया जंक्शन, जिसका स्टेशन कोड के जी जी है। यहाँ पे ये पंद्रह मिनट लेट है। इसके बाद यहाँ से समस्तीपुर रुकेगी, समस्तीपुर के बाद मुजफ्फरपुर। तो वीडियो पे बने रहें और एक लाइक का बटन क्लिक कर दें।
साहेबपुर कमाल, बेगूसराय, बरौनी, मोकामा, बाढ़ बख्तियारपुर के रास्ते राजेंद्र नगर टर्मिनल तक जाएगी। प्लेटफॉर्म संख्या एक पर आ रही है। जीरो बत्तीस सत्ताईस special intercity express Saharsa से चलकर राजेंद्र नगर टर्मिनल तक जाएगी।
तो दोस्तों अभी हम आ गए हैं समस्तीपुर जंक्शन, जिसका स्टेशन कोड है एस पी जे और यहाँ करीब ये बीस मिनट लेट है। इसके बाद ये गाड़ी हमारी मुजफ्फरपुर रुकने वाली है। तो वीडियो पे बने रहें और लाइक कर दें। ये भी एक बिहार में आने वाला एक स्टेशन है समस्तीपुर जंक्शन, जो काफ़ी सर्च किया जाता है यूट्यूब में। तो दोस्तों अभी हमारी गाड़ी मुजफ्फरपुर पहुंच चुकी है। तकरीबन हम लोग साढ़े चार सौ किलोमीटर का एरिया कवर कर चुके हैं और इसका station code M F P है। और तो इसके बाद आगे ये हाजीपुर, उसके बाद छपरा, उसके बाद सिवान होते हुए गोरखपुर जाएगी। तो इस ट्रेन बिहार के स्टेशनों पे काफ़ी थोड़ी थोड़ी भीड़ देखी जा रही है कि लोग अभी भी कुछ कुछ ट्रैवल कर रहे हैं, क्योंकि लोकल बंद है यहाँ की और बहुत सारे लोग अपने अपने घर को जा रहे हैं। तो वीडियो को लाइक कर दे और सब्सक्राइब कर दे। आप जो उस तरफ लाइन देख रहे हैं वो मुजफ्फरपुर से दूसरी तरफ चली जाती है, यानी कि वो लाइन बरौनी जाती है और हमारी ट्रेन बरौनी नहीं जाती है।
अगला अथी स्टेशन पे कोन कोन अगला स्टेशन नहीं, टिकट में बतलावे कुछ और। कौन पे चेक किए हैं भैया?
तो भैया हमारी ट्रेन अब पहुंच चुकी है हाजीपुर। समय हो गए हैं साढ़े पाँच, यानी कि ये बीस मिनट अभी लेट है। इसके बाद आएगा छपरा। तो वीडियो पे बने रहें और लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें, क्योंकि वीडियो बनाने का मतलब जब होता है जब आप लाइक करें। तो दोस्तों ये जो नदी है ये सोनपुर की नदी है, यहीं पे मेला लगता है। जब आप हाजीपुर से सोनपुर के लिए क्रॉस करेंगे तो बीच में नदी पड़ती है, सोन नदी। तो अगल बगल दोनों ही ज़िले हैं, हाजीपुर भी ज़िला है, सोनपुर भी ज़िला है, यहीं वो मेला लगता है। तो मैं वीडियो इसलिए बना रहा हूँ ताकि मैं आपको दिखा सकता हूँ कि सोनपुर का मेला यहीं लगता है, यही वो ब्रिज है। गाइस तो पौने सात हो चुका है और हमारी गाड़ी छपरा स्टेशन आ चुकी है। इसका station code C P R है और ये पूरी ट्रेन अभी पूरी खाली ही जा रही है। लगभग मैं आपको दिखाना चाहूँगा। और अगर आप आए तो रास्ते में खाना वाना लेके आए, क्योंकि अभी तक खाने का कोई प्रबंध नहीं है यहाँ पे और खाना भी बहुत ख़राब मिल सकता है। तो घर से कैरी करें, ज़्यादा करके हो सके तो अपने घर से कैरी करें। तो आप देख सकते हैं पूरी एसी बोगी जो कि कभी खाली नहीं आती, अभी पूरी ट्रेन खाली है धीरे धीरे। और और हमें दो स्टेशन ट्रैवल करना है, तो वीडियो पे बने रहें। और हाँ दोस्तों, अगर पिछली जर्नी आपने नहीं देखी तो ज़रूर देखें। जो भी वीडियो मैंने बनाई है उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और मुझे Instagram पे फॉलो करना ना भूलें और सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। जय हिंद। तो दोस्तों अभी हम सिवान जंक्शन पहुंच चुके हैं। इसका स्टेशन कोड एस बी है। तो यहाँ से हमारा लास्ट सेकेंड है, इसके बाद हमारी जर्नी ख़त्म होने वाली है। तो वीडियो पे बने रहें।
तो दोस्तों हम पहुंच चुके हैं अभी देवरिया स्टेशन और हमारी ट्रेन जा रही है। तो कुछ इमरजेंसी की वजह से मुझे यहीं जर्नी समाप्त करनी पड़ रही है। आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, पसंद आए तो लाइक कर दें, इंस्टाग्राम पे फॉलो करें और अगर वीडियो देखना चाहें तो मैं आई ऊपर I card में डाल दूंगा और आप डिस्क्रिप्शन से भी देख सकते हैं। Thank you so much. जय।